Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2017 के जनवरी से अक्टूबर तक के करंट अफेयर्स के बारे में। ये दोस्तों PART 2 है, पार्ट 1 की वीडियो आ चुकी है ऑलरेडी। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैंने नवंबर 2017 और दिसंबर 2017 की भी वीडियो बनाई हुई है, आपको मंथली करंट अफेयर 2017 की प्लेलिस्ट में वो वीडियो मिल जाएंगी। तो आपको प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके साथ ही आप उन सभी वीडियोज़ की पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से जुड़ जाइए और सभी पार्ट के जितने भी पीडीएफ फाइल है आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में बेल आइकन बनकर आएगा, उसको भी क्लिक कर लीजिएगा, जिससे जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड किया करूं तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य मुख्यमंत्री ने कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए मुखबिर योजना की शुरुआत की? तो मुखबिर योजना की शुरुआत की है दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार ने। 2017 में ये योजना शुरू हुई थी और ये योजना कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए शुरू की गई थी। उत्तर प्रदेश के बारे में तो आपको पता ही होगा। अगर आप डेली करंट अफेयर की वीडियो देखते होंगे तो आपको सभी राज्यों की राजधानी, उनके मुख्यमंत्री, गवर्नर और उस राज्य से लोकसभा और राज्यसभा की सीटों की संख्या भी आपको पता होगी। तो मैं डेली की करंट अफेयर की वीडियो में ये ज़रूर बताता हूँ, तो इसलिए आप लोग डेली करंट अफेयर की वीडियो देखा कीजिए। ये मंथली करंट अफेयर की वीडियो है दोस्तों। इस वीडियो में मैं वो सब चीज़ें नहीं बताऊँगा क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, 1 जुलाई 2017 को कौन सा कर लागू होने से देश में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं पर पहले लगने वाले सभी केंद्रीय एवं राज्य कर समाप्त हो गए हैं? तो कौन सा कर लगा 1 जुलाई 2017 को? जीएसटी, वस्तु एवं सेवा कर, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। ठीक है, इसकी शुरुआत हुई 1 जुलाई 2017 को रात में 12 बजे के बाद में ऐतिहासिक फैसला लेते हुए जीएसटी भारत में लागू कर दिया गया। ठीक है, अब जीएसटी आया है तो हम लोग जीएसटी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है दोस्तों कि जीएसटी लागू करने वाला पहला देश कौन सा है। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रेलवे एलपी में लगभग 8 से 10 बार पूछा गया था, 8 से 10 शिफ्ट में पूछा गया कि सबसे पहले जीएसटी किस देश में लागू हुआ। तो सबसे पहले जीएसटी लागू हुआ दोस्तों फ्रांस में। ठीक है, फ्रांस जीएसटी लागू करने वाला सबसे पहला देश है। अब जीएसटी के बारे में और जान लेते हैं। जीएसटी दोस्तों भारत में 2014 में एक बिल पारित किया गया जो कि 122वां संविधान संशोधन बिल था। ठीक है, कौन सा था ध्यान से देखिएगा, 122वें संविधान संशोधन बिल के तहत 2014 में संसद में पारित किया गया और ये लागू हुआ भारत में 101वें संविधान संशोधन के तहत। ठीक है, भारतीय संविधान का ये 101वां संविधान संशोधन है। क्लियर है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस दोस्तों मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को।
अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस से हम लोग भारत की जनसंख्या यानी कि भारत की जनगणना को काउंट कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। तो भारत की जनगणना दोस्तों शुरुआत हुई अट्ठारह सौ बहत्तर से, अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के शासनकाल से। उसके बाद नियमित जनगणना शुरू हुई अठारह सौ इक्यासी से। अठारह सौ इक्यासी के बाद में प्रत्येक दस वर्षों के बाद जनगणना होना शुरू हो गया। 1921 आया जिसमें जनगणना को महाविभाजक वर्ष कहा गया और 1931 में यानी कि नेक्स्ट उसकी जनगणना के बाद 1931 में पहला ऐसा दौर हुआ, पहली ऐसी जनगणना हुई जब जातीय आधारित जनगणना हुई, ठीक है। उसके बाद 20 सालों बाद यानी दो जनगणना के बाद 1951 को दोस्तों कहा गया जनगणना का लघु विभाजक वर्ष, ठीक है, आपको ध्यान में रखना है। 1921 को कहा गया जनगणना का महाविभाजक वर्ष और उन्नीस सौ इक्यावन को कहा गया जनगणना का लघु विभाजक वर्ष। और इसके साथ ही भारत आज़ाद हुआ था 1950 में पूरी तरीके से, तो उन्नीस सौ इक्यावन में जनगणना हुई। इसका मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई तो आप बताएंगे उन्नीस सौ इक्यावन में। तो ये सब चीज़ें हैं दोस्तों जो जनगणना से आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है विश्व की लंबी सबमरीन केबल प्रणाली को किस कंपनी ने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है रिलायंस जियो ने। रिलायंस जियो ने विश्व की सबसे लंबी सबमरीन केबल प्रणाली को लॉन्च किया है। रिलायंस जियो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के अंतर्गत आती है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के मालिक यानी कि चेयरमैन है दोस्तों मुकेश अंबानी, और मुकेश अंबानी एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है भारत के सबसे बड़े ग्लोबल स्किल पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो भारत के सबसे बड़े ग्लोबल स्किल पार्क का उद्घाटन किया गया दोस्तों भोपाल। भोपाल है मध्य प्रदेश की राजधानी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दसवां ब्रिक्स सम्मेलन 2018 का आयोजन कहाँ हुआ? तो दसवां ब्रिक्स सम्मेलन 2018 में हुआ दोस्तों। इसका हुआ आयोजन जोहानिसबर्ग में। लेकिन ये 2017 का करंट अफेयर है तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि 2017 में कहाँ हुआ। तो 2017 में नौवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ था और ये हुआ था चीन के जियामेन में, ठीक है, चीन के जियामेन शहर में हुआ था ब्रिक्स सम्मेलन का नौवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन। अब ब्रिक्स आया है तो हम लोग ब्रिक्स से कुछ चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। तो ब्रिक्स की फुल फॉर्म हमें पता होनी चाहिए। तो ब्रिक्स की फुल फॉर्म बनी है देशों के नाम से। देश कौन कौन से हैं? ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, ठीक है, जिसमें साउथ अफ्रीका जो है वो 2010 में शामिल हुआ। पहले इसका नाम ब्रिक था, लेकिन ब्रिक्स हुआ बाद में 2010 में। ब्रिक्स की स्थापना हुई 2006 में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है 14 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 14 जून को दोस्तों मनाया जाता है विश्व रक्तदान दिवस। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है 14 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है विश्व रक्तदान दिवस। नेक्स्ट है फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर से किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर से दोस्तों सम्मानित किया गया सौमित्र चटर्जी को। ठीक है, सौमित्र चटर्जी दोस्तों ये बंगाल फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता हैं और इनको फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर से 2017 में सम्मानित किया जा चुका है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, किस देश ने पहली बार अदृश्य पटरी वाली ट्रेन स्थापित की? तो इसको मैंने पार्ट वन में भी आपको बताया था। अदृश्य पटरी वाली ट्रेन स्थापित करने वाला देश बना दुनिया का पहला देश चाइना। चाइना दोस्तों काफ़ी टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट कर रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों, सरकार की घोषणा के अनुसार किस बीमारी से पीड़ित रोगियों को आधार नंबर देना अनिवार्य होगा? तो सरकार ने एक घोषणा की जिसमें बताया उन्होंने कि टीबी रोगी जो हैं उनको आधार नंबर देना अनिवार्य है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में शनिवार को नो बैग डे घोषित किया है? तो शनिवार को उत्तर प्रदेश सरकार ने प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में नो बैग डे घोषित किया है, यानी शनिवार को बच्चे बैग लेकर नहीं जाएंगे। नेक्स्ट है, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2017 का आयोजन किस देश में हुआ? तो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2017 में हुआ था और हुआ था इंग्लैंड में। ठीक है, इसकी विजेता रही थी पाकिस्तान की टीम और उप विजेता थी भारतीय क्रिकेट टीम। पाकिस्तान ने पहली बार चैंपियंस ट्रॉफी 2017 में जीता। अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट चैंपियंस ट्रॉफी की, तो आईसीसी की नेक्स्ट चैंपियंस ट्रॉफी होगी दोस्तों इंडिया में, इसको होस्ट करेगा इंडिया। ठीक है, इंडिया में आयोजन किया जाएगा आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2021 को, प्रत्येक चार वर्ष में होती है, तो अगली होगी 2021 में और ये होगी इंडिया में। क्लियर है। नेक्स्ट है, रैंसमवेयर क्या है? तो रैंसमवेयर दोस्तों एक प्रकार का कंप्यूटर वायरस होता है। ये तब चर्चे में आया था जब 2017 में हैकरों ने यूरोप, अमेरिका, चीन और रूस की कंप्यूटरों पर ऐसा वायरस डाल दिया था जिससे उनके कंप्यूटर्स काम करना बंद कर दिए थे। तो इस वजह से ये हाईलाइटेड हुआ रैंसमवेयर। तो रैंसमवेयर आप लोग ध्यान में रखेंगे कि ये एक प्रकार का कंप्यूटर वायरस होता है। नेक्स्ट है, नासा ने भारत के किस राष्ट्रपति और अंतरिक्ष वैज्ञानिक को सम्मान देते हुए एक नए जीव बैक्टीरिया का नाम उनके नाम पर रखा? तो नासा ने भारतीय वैज्ञानिक एपीजे अब्दुल कलाम, जिनका अब देहावसान हो चुका है, उनके नाम पर उनके सम्मान में एक नया जीव बैक्टीरिया जो खोजा था उसका नाम रख दिया है। तो एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया उस बैक्टीरिया का नाम, और ये नाम रखा है नासा ने। नासा की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। नासा की फुल फॉर्म होती है दोस्तों National Aeronautics and Space Administration. ये होती है अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी या स्पेस एजेंसी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, एक मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो एक मई को दोस्तों मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है एक मई को। ये दोस्तों ग्रुप डी के एग्जाम में पूछा जा चुका है।
नेक्स्ट है, जीएसटी लागू करने से संबंधित प्रस्ताव पारित करने वाला अंतिम राज्य है। तो जीएसटी दोस्तों लागू होने के बाद प्रस्ताव पारित हुआ लास्ट में जम्मू कश्मीर में, ठीक है। लास्ट राज्य जो बना वो जम्मू कश्मीर बना। जीएसटी के बारे में मैंने सब कुछ आपको बता दिया है शुरुआत में ही वीडियो के। अब आप दो चीज़ें जान लीजिए कि जीएसटी से संबंधित प्रस्ताव पारित करने वाला अंतिम राज्य कौन सा है, तो अंतिम राज्य है जम्मू कश्मीर। दूसरी बात आपको ध्यान में रखना है कि इसको पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो पहला राज्य बना था असम। क्लियर है। जीएसटी सबसे लास्ट में पारित हुआ जम्मू कश्मीर की संसद में और सबसे पहले पारित हुआ असम की संसद में। इन दोनों पॉइंट्स को आपको याद में रखना है, ये भी पूछा गया है कई बार एग्जाम्स में। नेक्स्ट है, किस देश ने खुद को बर्ड फ्लू से मुक्त घोषित किया? तो किस देश ने किया? भारत ने किया। इससे पहले दोस्तों भारत 2014 में ही पोलियो मुक्त हो चुका है, ठीक है। तो 2017 में बर्ड फ्लू से भी मुक्त हो गया है। नेक्स्ट है, कौन सा भारतीय शहर देश का पहला यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी बना? तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी बना है दोस्तों अहमदाबाद शहर। अहमदाबाद को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के नाम से घोषित कर दिया है। अब अहमदाबाद से एक दो चीज़ें हम लोग और जान लेते हैं। अहमदाबाद को दोस्तों हम लोग कहते हैं भारत का बोस्टन और भारत का मैनचेस्टर। आपको इन दोनों पॉइंट्स को भी याद रखना है। अहमदाबाद को भारत का बोस्टन और भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। यूनेस्को आया है तो यूनेस्को के बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। यूनेस्को की फुल फॉर्म होती है दोस्तों United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. क्या होती है मैं फिर से रिवाइज करा रहा हूँ। United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, इसकी स्थापना हुई थी 1946 में और इसका मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में। इसके महानिदेशक हैं आंद्रे एजोले। कौन है? आंद्रे एजोले हैं इसके महानिदेशक। नेक्स्ट हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मंडेला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मंडेला दिवस दोस्तों मनाया जाता है 18 जुलाई को। प्रत्येक वर्ष 18 जुलाई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मंडेला दिवस। नेल्सन मंडेला के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जैसे भारत में गांधी जी थे, महात्मा गांधी शांति के पुजारी, वैसे ही साउथ अफ्रीका में थे नेल्सन मंडेला। ओके, इन्हें शांति के लिए नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश बन गया है भारत। इससे पहले था चाइना, अब बन गया है भारत विश्व का सबसे ज़्यादा दुग्ध उत्पादक देश। नेक्स्ट है, जल दिवस कब मनाया जाता है? तो जल दिवस दोस्तों मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 25 मई को। नेक्स्ट है, भारत का पहला निजी रेलवे स्टेशन कौन बना? तो भारत का पहला निजी रेलवे स्टेशन बना दोस्तों हबीबगंज रेलवे स्टेशन भोपाल में। भोपाल यानी मध्य प्रदेश में है हबीबगंज रेलवे स्टेशन और ये बन चुका है भारत का पहला निजी रेलवे स्टेशन। निजी मतलब प्राइवेट, तो भारत का पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन बना है हबीबगंज रेलवे स्टेशन।
नेक्स्ट है, जून 2017 से कितनी बार से ज़्यादा एटीएम से नकद निकासी करने पर सर्विस चार्ज देना पड़ेगा? तो जून 2017 से दोस्तों एक नियम लागू हुआ है जिसके अनुसार अगर आपके पास एटीएम है और आप महीने में चार बार से ज़्यादा उससे ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। नेक्स्ट है, वैज्ञानिकों ने किस नाम से सबसे गर्म ग्रह की खोज की? तो 2017 में दोस्तों केल्ट नाइन बी के नाम से भारतीय वैज्ञानिकों ने सबसे गर्म ग्रह की खोज की थी। ओके, ग्रह का नाम था केल्ट नाइन बी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है भारत में पहली बार किस शहर में ट्रैफिक कंट्रोल के लिए 14 फुट लंबा रोबोट नियुक्त किया गया? तो भारत में पहली बार ऐसा हुआ इंदौर सिटी में, जहां पर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए 14 फुट लंबा रोबोट नियुक्त किया गया, यानी कि स्थापित किया गया ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है नाटो का 28वां शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो नाटो का शिखर सम्मेलन 28वां आयोजित हुआ दोस्तों ब्रुसेल्स में। ब्रुसेल्स है बेल्जियम की राजधानी और बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में भी हुआ दोस्तों नाटो का 28वां शिखर सम्मेलन। अब नाटो आया है तो नाटो के बारे में भी दोस्तों हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। तो नाटो की फुल फॉर्म होती है दोस्तों नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। क्या होती है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन होती है नाटो का फुल फॉर्म। नाटो की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ उनचास में और इसका मुख्यालय है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ठीक है, ब्रुसेल्स बेल्जियम में है इसका मुख्यालय। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन कहाँ किया? तो प्रधानमंत्री मोदी ने देश के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन किया दोस्तों असम में, जिसका नाम है ढोला सदिया पुल। ठीक है, ढोला सदिया पुल और इसकी लंबाई है टोटल 9.15 किलोमीटर, ये है असम में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रिक टैक्सी अपनाने वाला देश का पहला शहर है। तो इलेक्ट्रिक टैक्सी अपनाने वाला देश का पहला शहर बना नागपुर। नागपुर है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट बात करें, विश्व की सबसे लंबी दूरबीन का निर्माण कहाँ आरंभ किया गया? तो विश्व की सबसे लंबी दूरबीन का निर्माण आरंभ किया गया चिली में। नेक्स्ट है, साइकिल से गश्त करने हेतु किस राज्य की पुलिस ने साइकिल गश्ती दल का आरंभ किया? तो साइकिल गश्ती दल का आरंभ किया दिल्ली पुलिस ने। और ये इम्पॉर्टेंट है दोस्तों, एक बार पूछा गया है साइकिल गश्ती दल का आरंभ किसने किया, तो आप बताएंगे साइकिल गश्ती दल का आरंभ किया दिल्ली पुलिस ने। ये ग्रुप डी के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों PART 2 में बस इतना ही। नेक्स्ट पार्ट यानी कि PART 3 में जल्द ही आपके सामने लेकर आऊँगा। तब तक आप PART 1 नहीं देखे हैं तो PART 1 देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और 2017 के करंट अफेयर से ग्रुप डी एग्जाम्स में काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग 2017 के करंट अफेयर को जरूर देखिएगा। इसके साथ ही 2018 के भी मैं सितंबर तक की करंट अफेयर की वीडियो बना चुका हूं, तो आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं। पार्ट थ्री की वीडियो यानी कि अगले पार्ट की वीडियो जल्दी ही आएगी दोस्तों, तब तक वेट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इसके साथ ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में इसे एक बार शेयर जरूर कर दें। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल दोस्तों आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से सारी पीडीएफ फाइल को भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में अगले पार्ट्स में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.